नमस्कार आप देख रहे हैं लाइफ सिटीज मैं हूँ आपके स्टाश शेवं बिहार के मुख मंतरी नितीश कुमार की अध्यक्ष्टा में आज मंतरी परिशत की बैठक बुलाई गई थी आपको बता दे कि इस बैठक में कुल 21 अजेंडो पर मुहर लगी है विस्तार पुर मामले मंती परशद के समक्च विचारात रखे गए जिस पर मंती परशद ने विचारो परांत अपनी स्विकृती ब्लान किये है पहला उद्योग विभाग से मेसर्स इस्टन इंडिया बायो फ्यूल्स प्राइबिट लिमिटेड गनेश पूर परोड़ा कृत्यानन नगर पूनिया है ये और 65 किलो लीटर पर डे की छमता वाले इठनॉल इकाई की स्थापना की जाएगी और जिसके लिए 96 करोड 76 लाग 23 हजार रुपए के निजी पूंजी निवेश और उस पर वित्तिय प्रोचाहन क्लियरेंस की स्विकृती दी गई है उसी प्रकार से एक बहुत ही एहम फैसला उद्योग विभाग का ही लिया गया है और वो है मैसर्स कल्यानपूर सेमेंट लिमिटेड जो नैशनल कंपनी लौ ट्रिबिनल के तहट थी और उसके आदेश के आलोक में उसके दिग्रहन के प्रस्चात उसको मैसर्स डालमिया डि एसपी लिमिटेड बंजारी रोहतास के पुनरवास पैकेज की स्विकृती मंत्री परशद के द्वारा दी गई है तो ये एक जो सिमेंट प्लांट है ये चालू हो जाएगा और ये राज के इंडस्ट्रिलाइजेशन के क्रम में ये बहुत ही एहम फैसला मंत्री परशद ने लिया है श्री मिथलेश कुमार सिंग जलसंसाधन विभाग के ततकालीन कारेपालक अभ्यंता थे इन्हें सेवा से बर्खास्त कर दिया गया था और माननिये उच्च न्याले के नियादेश के क्रम में पुनह डिपार्टमेंटल प्रसीडिंग चलाए जाने का निदेश प्राप्थ हुआ है इसलिए उनको अभी ततकाल उनकी जो बर्खास्तगी है उसको रद करते हुए उनको सेवा के अंदर लेते हुए उनके विरुद्ध विभागे कारवाही चलाई जाएगे राजमे दिनांक 1905 से और उसके बाद जो कर्मी नियुक्त हुए है उनके लिए नई अंशदाई पेंशन योजना लागू की गई है और उसे राष्ट्रे पेंशन पनाली के रूप में अधिसुचित किया गया है और जो बित विभागे का एक संकल्प है 31.8.2005 में उसमें जो उल्लेखित जितने भी कर्मी हैं उन सब को उसके तहट लिया गया है उनके लिए दिस्थारित किया गया है इसे वित विभाग के इसी परकार वित विभाग के द्वारा जो एक साथ 2021 से जो डिये बढ़ने की स्विकृति हुई थी तो उसमें जो जुलाई और अगस्त का जो भी बकाया राशी है वो CFMS में एक ही महने का लेता है इसलिए ये मंतिबर्शन ने निर्णा लिया है कि इसे इस बकाया राशी को अक्टूबर महने का जब वो सैलरी लेंगे तो उसी के साथ उसे एकमुष्ट करके उसका भुपतान कर दिया जाएगा वित्भा के ही दो अन एहम फैसले हैं एक है कि कुछे कर्मी है वित्भा सरकार के जो सिक्स्थ पे कमिशन से गाइड़ होते हैं उनके लिए 17221 से उनका जो डी ए था वो 174 प्रतिशत से बढ़ा करके 189 किया गया है और जो पंचम पे स्केल से कनेक्टेड हैं कुछे कर्मी हैं उनका जो डी ए है वो 17221 से 312 प्रतिशत के स्थान पर 356 प्रतिशत किया गया है तो ये वित्भा के फैसले थे वित्भा ने प्रसाशन वित्भा के द्वारा जो बिहार तक्नीकी सेवा आयोग अधिनियम 2014 है उस एक्ट में संशोधन किया गया है और संशोधन का जो प्रारूप है इस पर आज मंति परशद के द्वारा स्विकृति दी गई है वर्ष 2022 का जो कैलेंडर येर है उसमें निगोशिबल एक्ट के तहट जो छुटियां दी जाती है आज उन छुटियों के प्रारूप पर मंति परशद की स्विकृति दी गई है और ये हर वर्ष होता है और श्रीमती संगीता रानी है ततकालीन सबजज सह एसी जेम मंजौल बेगुसराय इनको डंड सरूप इनको आज कंपल्सरी रिटायर करा दिया गया है मद्य निशेद उत्पाद एवं निबंधन विभाग के द्वारा बिहार मद्य निशेद और उत्पाद अधिनियम 2016 पिधारा 95 के तहट बिहार मद्य निशेद और उत्पाद नियमावली 2021 को जिस दिन से वो गजट में अजिसुचित होगा उस दिन से उसे लागू करने का निर्णे मंति परशत के द्वारा लिया गया है और इसी पकार ग्रे विभाग के द्वारा बिहार कारा एक्सरे टेक्निशन संवर्ग निमावली 2021 के गठन की स्विकृति दी गई है जो पहले परिवहन विभाग के अंतर जो राज परिवहन अपीलिये न्याइधिकरण था उसको पुनर गठित करते हुए उसे राज स्थरिये दावा न्याइधिकरण का रूप दिया गया है और उसके सुचारू रूप से चलाने के लिए अपर जिला परिवहन पदारिकारी एवं संकच स्तर के दो पद M.V.I. के स्तर के दो पद आशुलिपिक का एक एक उच वरगिय लिपिक और एक निम्न वरगिय लिपिक के पद को के स्रिजन का प्रस्ताव था जिस पर मंतिर परशत के द्वारा स्विकृती दी गई के एक तीन फैसले थे जिन पर आज तीन प्रस्तावों ते जिसपर मंत्रिपरशत के दुरा स्विकृति दी गई है पहला है कि राज में 8386 जो राजकिये कृत प्रारंधिक विद्याले हैं उनमें एक एक शारीरिक शिक्षा एवं स्वास्त अनुदेशक का पद स्विकृत किया गया है इन्हें मंत्रि 8000 रुपे और प्रती वर्ष उस पर 200 रुपे की वेतन विद्धी दी जाएगी ये काफी दिनों से लंबित था और इस पर आज मंत्रिपरशत की स्विकृति मिली है 2021-22 के लिए हम जो शिक्षा विभाग के तहट जो तमाम प्रोटसवान राशी देते हैं अपने वच्चों को उसके लिए प्रावधान ये है कि वर्ष के जो प्रथम छे महने में जिनका अटेंडेंस 75 प्रतिशत होता है उन्हें ही ये दिया जाता है चुकि इस वर्ष सेतंबर माह के शुरुआत में ही विद्यालियों को खोला गया है इसलिए निड़न ये लिया गया है कि 2021-22 के लिए ये जो 75 प्रतिशत की जो अटेंडेंस के अनिबारेता है उसको एक वन टाइम शित्हिल कर दिया गया है ताकि सभी को ये जो राशी है इसको दी जा सके और रूसा जो राश्टे उच्चतर सिक्षा अभियान है उसके कार्यानवन के लिए राजसरकार ने State Higher Education Council का गठन किया है राज्य उच्चतर शिक्षा परिसद तो इस राज्य उच्चतर शिक्षा परिसद में कुल 20 पदों के सिजन की स्विकृति मंतिपरशत के द्वारा दी गई है जिसमें 7 पद ऐसे हैं जो नियमित सेवा वाले पतारिकारी उस पर डेपिटेशन के अधार पर आएंगे और 13 पद ऐसे हैं जो जिन पर सविदागत नियुक्ति की जाएगे जो मनने उच्चतम न्याले के आदेश के क्रम में जो बिहार राज खस्त करगा और हस्त शिल्प निगम है और बिहार राज आउशदी एवं रासायन विकास निगम है उनके करमियों के वेतनादी भुक्तान के लिए मन्ति परशद के द्वारा 77 करोड 5 लाग 26 जार रुपे संतुल राशी सशर्त रिण के रूप में बिहार आकस्मिक्ता निधी से अग्रिम स्विकृती देने के प्रस्ताव पर मन्ति परशद के द्वारा स्विकृती दी गई है द्वीतिये चरण की स्विकृती ये प्रस्ताव ग्रामिन विकास विभाग के द्वारा लाए गया था उस पर स्विकृति मंति प्रशंद के द्वारा दी गई है और अभी आपको जांकारी है कि पंचायत के इलेक्शन्स चल रहे हैं तो पंचायत के इलेक्शन्स को निश्वक्ष और पारदर्शी रूप से चलाने के लिए दो महत्वपूर निर्ने लिए गए हैं एक है कि बिहार पंचायत आम निर्वाचन 2021 के अफसर पर डबल वोटिंग नहीं हो इसलिए प्रतेक बूथ पर बायो मेट्रिक्स की विवस्था की जाएगी और इसके लिए भारत सरकार का एक उपक्रव है Broadcast Engineering Consultant India Limited ये बैंगलूरू में है इसको नॉमिनेट किया गया है और उसी प्रकार से प्रतेक मतदान की अंदर पर जो मतदान चलेगी और जो मतदान की प्रक्रिया होगी उसकी लाइव वेब कास्टिंग की जाएगी तो उसके लाइव वेब कास्टिंग करने के लिए निक्सी जो भारत सरकार की ही एक उपक्रम है उसको मनोणित करने का निढ़ने मंत्र परशत के द्वारा लिया गया है और अंतता स्वास विभाग के द्वारा डौक्टर श्रीमती अनामिका ये चिकित्साप अधारिकारी प्राथमिक स्वास केंदर खड़कुर मुगेर में हुआ कर तो आपने साफ तौर पर सुना आज मुख मंतरी नितीश कुमार की अध्यक्षता में मंतरी परिशत की बैठक बुलाई गई थी जहां पर सारे जो मंतरी हैं वो मौजूद थे और अलग-अलग विवहागों को लेकर आज वहां पर बैठक की गई जिसमें कुल 21 एजेंडों प स्कूल नहीं जा पा रहे हैं उन्हें जो प्रोचाहन रासी सरकार के द्वाराज दी जा रही है इसको लेकर भी इस बार जो प्रोचाहन रासी है वो छात्रों को दी जाएगी जिसमें 75% जो एटेंडन्स है वो कंबल सरी नहीं होगा बहराला बनर है हमारे साथ अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल से जल सब्सक्राइब कर ले धन्यवाद